हेलो फ्रेंड्स, आज आपको बताया जाएगा Metritis Endometritis के बारे में, ये क्या होता है, इसके क्या कारण है और क्या इलाज करना चाहिए। वैसे यदि आपके पशु में जिस प्रकार से गर्भाशय में सूजन या इस प्रकार की कोई दिक्कत आ जाती है तो इसका क्या कारण होता है, यदि आपका पशु बार बार Repeat हो रहा है तो। पायोमेट्रा के बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल सी वीडियो बनी हुई है, लेकिन मेरे पास इस प्रकार के बहुत ऐसे कमेंट्स आ रहे थे कि सर आप Metritis व Endometritis पर हमें एक डिटेल सी वीडियो बनाएं, तो वीडियो पूरी डिटेल से बताई जाएगी, पूरी मेडिसिन और पूरा उपचार बताया जाएगा। तो स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी देखना। वीडियो पूरी देखेंगे आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिल जाएगा। देखो Metritis व Endometritis क्या होता है, यदि आपके पशु में गर्भाशय में सूजन या गर्भाशय की परत में सूजन या संपूर्ण गर्भाशय में यदि सूजन हो जाती है तो उसको ही हम ये कहते हैं। ये होता क्यों है, यदि आपके पशु में हो सकता है कि यदि डिस्टोकिया केस हुआ है, उसमें यदि डिलीवरी आपने हाथ से करवाई है, उसकी वजह से भी आपके पशु में गर्भाशय में सूजन आ जाती है। यदि ब्याने के दौरान आपके पशु में बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई है, उसकी वजह से भी इस तरह की दिक्कत आपके पशु में देखने को मिलती है। यदि आपके पशु में यदि प्लेसेंटा यदि जेर यदि नहीं डाली है और यदि आपने हाथ से निकलवाई है तो उसकी वजह से भी आपके पशु में गर्भाशय में सूजन आ जाती है। या यदि आपका पशु एक ही स्थान पर रहता है और उसकी वजह से वहीं पर आपने उसका एआई करवाई है, वहीं पर उसका डिलीवरी हुई है, तो उसकी वजह से जो discharge निकलते हैं उसकी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है कई बार एक एक जगह पर, या गंदगी वहाँ पर पड़ी रहती है, तो उसकी वजह से भी आपके पशु में जो Metritis व Endometritis ये बन सकते हैं। इसी प्रकार कई इस प्रकार की बीमारियां जिस प्रकार से ब्रुसेलोसिस है, ट्राइकोमोनियोसिस है, विब्रियोसिस है, उनकी वजह से भी आपके पशुओं में जो ये बांझपन की शिकायत या जो Metritis है, ये इस तरह की Endometritis आपके पशु में बन जाता है। तो कई कारण यदि आपके पशु में देखने को मिल सकते हैं यदि आपके पशु में इस तरह की दिक्कत होती है। तो Metritis में क्या होता है कि यदि आपके पशु जिस प्रकार से क्लिनिकल है, सब क्लिनिकल है, कई बार तो इसमें आपको किसी भी तरह का जो discharge है वो आपको दिखाई नहीं देता है, वो सिर्फ वालवा पे चिपका रहता है। तो देखने पर पता लगता है कि जिस प्रकार से एआई की जाती है या जब भी हम जब एआई करते हैं तो देखते हैं कि यदि आपके कई बार देखा होगा कि आपके जो पशु चिकित्सक या सहायक पशु चिकित्सक जब एआई करने के लिए आते हैं तो कहते हैं कि इसकी जो बच्चेदानी है उसमें सूजन है या सूजी हुई है, तो वो हो सकता है कि उसकी वजह से है, तो वो Metritis व Endometritis हो सकता है। तो उसकी वजह से आपका पशु बार बार Repeat होता है। कई बार क्या होता है कि आपका पशु 20 से 25 दिन बाद में discharge दिखाई देता है, तो वो दिखाई देता है आपको थोड़ा पीलापन और उसके अंदर वाइट सा जो discharge है, इस तरह का discharge देता है। हालांकि बहुत ज़्यादा discharge नहीं डालती पायोमेट्रा की तरह कि मवाद जैसा या बहुत ज़्यादा discharge इसके अंतर्गत नहीं आता है, इसमें थोड़ा discharge देता है आपका पशु, लेकिन होता वो Metritis व Endometritis में होता है।
जबकि क्या है होता है कि जैसे सब क्लिनिकल Metritis है तो उसमें किसी भी तरह का आपको जो discharge है वो दिखाई नहीं देता है, लेकिन जो इंटरनल है ऑर्गन है उसके अंतर्गत सूजन रहती है। इस तरह से आपके पशु में ये देखने को मिलता है। देखो, Metritis व Endometritis की वजह से भी आपका पशु बार बार Repeat होता है, बांझपन की भी शिकायत में जा सकता है, आपका पशु ठहर नहीं पाता है। तो इसके लिए आपको क्या tretment करना चाहिए? देखो, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि इसमें आपको एंटीबायोटिक का बहुत बड़ा रोल होता है। यदि एंटीबायोटिक रोल का है, इसमें यदि आप इंट्रामस्कुलर यदि कोई भी जो एंटीबायोटिक इंजेक्शन यदि आप लगाएंगे तो इससे अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। जिस प्रकार से आप यूट्रस के अंदर कोई दवाइयाँ छोड़ते हैं उससे ज़्यादा बेटर आपको इंजेक्शन लगाने से आपको मिलता है। तो इसमें एंटीबायोटिक इंजेक्शन आप लगा सकते हैं, पेनिसिलिन ग्रुप की लगा सकते हैं, ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन लगा सकते हैं या अदर। जिस प्रकार से आपको जो एमोक्सिरम फोर्ट है, ये इंजेक्शन जो विरबे कंपनी का है, जिस प्रकार से साढ़े चार ग्राम आप एमोक्सिरम फोर्ट जिसके अंदर साल्ट आपको दिख रहा है, ये इंजेक्शन भी उस पशु को दिया जाता है। यदि आपके पशु में Metritis व Endometritis यदि आपके पशु में बन गया है तो ये इंजेक्शन साढ़े चार चार ग्राम लगातार तीन दिन आपको एंटीबायोटिक इंजेक्शन आप उस पशु में ज़रूर प्रयोग करें यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है तो। ये एंटीबायोटिक भी लगा सकते हैं, जो अदर एंटीबायोटिक है जिस प्रकार सेफ्टी पर सोडियम है, एक्सनल एक्सेप्ट, उस इंजेक्शन का भी प्रयोग इस तरह की बीमारियों में कर सकते हैं यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है तो। साथ साथ आपको जो विरबे कंपनी का एक मेगलोडाइन इंजेक्शन आता है, फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन, इस इंजेक्शन का भी प्रयोग उनमें आपको ज़रूर करवाना चाहिए। 20 एम एल इंट्रामस्कुलर ये भी इंजेक्शन लगातार तीन दिन उस पशु को ज़रूर लगवाना चाहिए यदि आपके पशु में इस प्रकार की यदि दिक्कत हो गई है तो Metritis व Endometritis की यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है तो। और साथ साथ इसके अंदर यदि आप यूट्रस के अंदर यदि दवाई छुड़ाना चाहते हैं तो आप इसके अंदर लिक्सिन आयु का प्रयोग कर सकते हैं, जिसके अंदर सिपालेक्सिन जो आती है इसमें लिक्सिन का प्रयोग करें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये आप साठ एम एल इस प्रकार से इसके अंदर चार ग्राम जो एक पाउडर आता है चार ग्राम आपको, और उसके अंदर आप पचास से साठ एम एल मेट्रोनिडाजोल है उसका आप प्रयोग कर सकते हैं। ये गोल करके आप यूट्रस में उसको छुड़वा सकते हैं। ये भी लगातार तीन दिन आपको यदि अच्छा रिजल्ट लेना है तो आपको तीन दिन छुड़वाएं, वरना आपको इंजेक्शन का आपको ज़रूर ध्यान रखना है, क्योंकि ये जो Metritis है Endometritis परत में सूजन आ जाती है तो इसमें इंजेक्शन का सबसे बड़ा रोल होता है। इंजेक्शन आपको उस पशु को ज़रूर लगवाने ही लगवाने हैं जो एंटीबायोटिक का इसमें होता है। यदि आप पायोमेट्रा में क्या है कि यदि आप ज़्यादातर यदि दवाइयाँ ये यूट्रस में छोड़ेंगे तो उसमें फ़ायदा देखने को मिलता है।
लेकिन इसमें आप इंजेक्शन भी लगाएं। साथ साथ इसके अंदर आप क्लोप्रोस्टेनॉल साल्ट का इंजेक्शन भी आप उस पशु को लगवा सकते हैं। Metritis व Endometritis में जिस प्रकार से वेट मेट इंजेक्शन आता है, ये इंजेक्शन एक लगाने के बाद में आप इसको Repeat भी आप उस पशु पर करवा सकते हैं। यदि आपको इस तरह की दिक्कत है तो 10 दिन से लेकर के 14 दिन में आप इस इंजेक्शन को आप एक बार आप Repeat करवा दें अपने पशु चिकित्सक के द्वारा। इस तरह से आप क्या कर सकते हैं कि आपको जो Metritis बना है, Endometritis बना है, इसमें है देखो पायोमेट्रा और Metritis में दोनों में बहुत ज़्यादा अंतर होता है यदि, और दोनों में आपका पशु बार बार Repeat होता है, इसमें उसमें Repeat होने के चांस वैसे ही होते हैं, बांझपन की शिकायत रहता है, कई बार आप यही करवा लेते हैं, नेचुरल गर्भाधान करवा लेते हैं, फिर भी आपका पशु Repeat होता रहता है। इसमें क्या होता है कि discharge है आपका पशु कम डालता है, यदि थोड़ा ज़्यादा भी डालता है, लेकिन इसके अंदर थोड़ा पीलापन सा आपके पशु में discharge देखने को मिलता है, वो भी सफ़ेद के साथ। तब समझ लेना चाहिए कि आपके पशु में ये बीमारी हो गई है। और कई बार उसमें हम जा कर के चेक करते हैं, देखते हैं कि जो गर्भाशय के अंतर्गत है उसके परत के अंतर्गत सूजन भी बनी हुई है, उसकी वजह से भी आपके पशुओं में इस प्रकार की दिक्कत देखने को मिलती है, या उसके अंदर वाल्वा के अंदर जो discharge लगा रहता है उसकी वजह से भी आपके पशु में इस प्रकार की दिक्कत देखने को मिलती है। देखो कई बार इसके अंतर्गत है जो Endometritis है, इसके अंदर पोविडोन आयोडीन का भी प्रयोग किया जाता है, एनएस से भी उसकी अच्छी तरह से सफाई की जाती है, कम से कम 400 से 500 एम एल एन एस से उसकी सफाई भी करवाई जाती है। पोविडीन, ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन जो पाउडर फॉर्म में आता है उसको मेट्रोनिडाजोल से या एनएस से घोल करके उसके अंदर यूट्रस के अंदर छोड़ा जाता है। वो यदि आपके पास नज़दीक पशु चिकित्सक वो देख करके ही उसमें अलग अलग तरह के एंटीबायोटिक का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। यदि आपको Metritis और Endometritis पर यदि मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो उनसे जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी असिस्टेंट और पशुपालक हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहूँगा। और साथ साथ आप अपने पशुओं को अच्छा मिनरल मिक्सर पाउडर भी उसे देते रहें। यदि आपने अभी भी चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लें, उसका कोई पैसा लगने वाला नहीं है, बट आपको बहुत ही अच्छी और प्रॉपर नॉलेज आपको इस चैनल पर ऐसे ही मिलती रहेंगी। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।